जवानों की शहादत का बदला लेने की मांग उठा रहा ये बेटा है जीन के उस लालका जुबीत दुनों आतंकियों से भारत मतकी रक्षा करते करते शहीद हो गया शहीद का ये बेटा भी सिनमी ही तैनात है और आज अपने पिता के पार्थे शरीर के इंतजार करते करते ये बेटा कह रहा है कि हर दिन कोई न कोई अपना बेटा अपना पिता अपना भाई खो रहा है अब तो पाकिस्तान से बदला जरूर लेना चाहिए हर रोज अपने माँ अपने बेटों को खो रही है, कोई बच्चा अपने बाप को खो रहा है, कोई बाई खो रहा है, तो बदला तो लेना इसी ज़रूर तो ज़रूर हो रहा है दरसल CRPF में इंस्पेक्टर की पतपर तैनाथ 54 वर्षे कुलदीप मलीक बीत दिन जमो किश्मीर की ओधंपूर के बसंत गड़े लाके में आतंकियों की हमले का शिकार हो गई और जैसे उनकी शहादत की खबर आई, गाउन इडानी में मातम पसर गया कुलदीप की शहादत की खबर मिलने पर गाउन समेत आसपास के इलाके के लोग शोक जताने पिडित परिवार के घर पहुच रही हैं शहीद कुलदीप के दू बेटे हैं नवीन और संजे, नवीन सेना में तेना थे और संजे रेलवे पुलिस में अपनी सेवाएं दे रहा है 14 साल पहले एक खेल कोटे से कुलदीप मलिक सी रपीएफ में भरती हुए थे और अगले दिन डियेसपी के उपत पर प्रमूट होने वाले थे नवीन ने बताया कि अभी हाल में मेरी पापा से फोन पर बात चीत हुई थी तो मैंने कहा था कि पापा आतंकियों से बच के रहना तो जवाब में उन्होंने कहा कि बेटा मैंने बहादरों वाली जिन्दगी जी है और वही जीएंगे बस वही उमीद थे जी उस ले गए अब रही क्या गया आब हमारे पास अब कि लास्ट बात कब होई थी थी कि मेरी कल विए थी जीशुबाय तो कल तब गार था तो उसके उसमें बात हुई थी किया बात है कि अब भाई यही कि वस तवार अच्छे से बुनाना अपने अराम से रहना प्यार से वें नयां हुआ प्राय कि बोल रहे था जोगे लिए ओर मावा चोटा भाई है थि ताद्धी औरट के दोनों कहें अमारी गाहिए पाई है नोकरी भाई है तो आप कुछ से बहुत है तो दूसरा बाई वो अर्पिव में वोज की बारे में जिक्या बताता था जी वहां जो कैसे बताता क्या होता है बाज वो प्रेशन चले रहें दो-तिन महीने से ज्यादा बुट गया है ट्रेश्ट वाड़ा तो वह से ही महां बचके अपने द्यान । कुछ दो लेना ही चेंवाज रहे सीक्शन चारर से टाइडनीरों से ही मती जी जनकरी के मतबिक बीत दिन दुपैर रहे हुआ है। जनकरी के मताबिक बीत दिन दोपैर तीन बजे के बाद CRPF जम्मु कश्मेत पुलिस के जवान होदंपुर के बसंत गड़ एलाके में गश्ट कर रहे थे इसी भी चातंकियों ने हमला कर दिया जिसमें CRPF इंस्पेक्टर कुलदीप मलिक शहीद हो गए कुलदीप की शहादत पर परिवार वालों में गंबी है और गुस्सा भी उनका कहना ही कि अब पाकिस्तान को मूँ तोड जवाब दिने का वक्त आ गया है जी बहुत नरम सबाव था भाई का सारे गाउं से मिलन सार थे किसी को कुछ कहते हैं कोई कह देता था तो चुप साप गरा जाते थे ते कभी किसी के साथ कोई काया सुनी नहीं कभी कुछ नहीं वहाज किया उनके साथ थे आज घ्री ये साल से नोकरी कर रहे थे उनको लुक्री में लग लग जाना सब्सक्राइब करते हैं और बहुत इमिलन सार है गाउं में तीन में से तो बहुत जादा ममले ओरेंघी सरकार ने इसके उपर एक्षण लेना चिये इस पे पाकिस्तान पेटेक करना चीए हर दूस यहां सखीड हो गया तो हमारे जीन में चैus 5 सफningar हो लिये। और अर्यानाब की आ ऐ इसमें तो सरकार ना बहुत ही ज़्यदा करवाई करना चाहिए। किसी का लाल सा रहा है, किसी का पती सा रहा है ज़रा है, किसी का उज़रा है। लेकिन इसके उपर कोई भी एक्षन नी ले रही है फिलाल, सरकार को चाहिए कि बहुत जल्दी एक्षन ले इस पर और विपक्स को भी है चाहिए कि ये वावाज संसद में, लोकसबा में, सारे उठाएं, सारी चीज एक जैसी होनी चीएं, भारत में, भारत मा के सबूत हैं जीन के गाउन निडानी के करीब साड़ तीन सो युवा सेना, सीर पीएफ और बीएसफ में तैनाथ हैं, पिछले कुछ महीनों में, अकेले जीन से ही दो जवान, आतंक्यों की हमले में शहीद हो गए, और पिछले कई दिनों से जवानों की शहादत की घटनाएं बढ़ती जा रही हैं, ऐसे में कुल्दीप की शहादत के बाद परिवारी नहीं, बलकि पूरन निडानी गाउं केंदर की मोधी सरकार से बड़ी कारवाई की मांग कर रहा है, बता दें कि शहीद कुल्दीप मलिक का पार्थिवशरीर आज शाम तक घर पहुंच सकता है, जिसके वोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए, अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, धन्यवाद